Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे geography के Model paper के बारे में, जो कि ba 1st semester के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। यानी जो छात्र छात्राएं अभी अभी एडमिशन लिए हैं ba प्रथम सेमेस्टर में या ba 1st year में, फर्स्ट ईयर का फ़र्स्ट सेमेस्टर है आपका, तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। SHUKLA STUDYPOINT आपके साथ है और विधिवत तरीके से हम लोग चर्चा करने का काम करेंगे आपके जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग उन पर, और ऐसे प्रश्न जो कि आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आपकी बार, उन्हीं पर। आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं, सभी विश्वविद्यालयों के लिए यह Model paper वैध है, ठीक है। यही आपकी परीक्षा में आने वाला है। लिखित Model paper है physical geography का। Physical geography ही आपको पढ़ना होता है ba 1st semester में। आप सेकंड सेमेस्टर में जाओगे अब तो आपको मानव भूगोल पढ़ना पड़ेगा। तो आइए हम जानते हैं कि आखिरकार physical geography से कौन-कौन से प्रश्न आपसे पूछेंगे। अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्नों को आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे उन पर। देखें, ba 1st year 1st semester 2024, अ, की परीक्षाओं के लिए 25 की परीक्षाओं में भी ये प्रश्न आएंगे। भौतिक भूगोल यानी geography आपको पढ़ना है। कौन सी geography? Physical geography पढ़ना है। Model paper है 2024-25 की परीक्षाओं के लिए। देखिए, सभी प्रश्न आपको करने होते हैं खंड आ से। पेपर आपका तीन खंडों में बटा हुआ होगा, खंड आ, खंड बा और खंड सा। खंड आ से अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं और इनकी संख्या जो होती है वो होती है कितनी भैया? 10, ठीक है। और सभी प्रश्नों को आपको करना अनिवार्य होता है। इनमें से 50 शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर लिखना होता है। एक प्रश्न अगर आप अच्छे तरीके से करते हैं तो उसके लिए 2 नंबर या 1.5 नंबर आपको दिए जाते हैं। क्योंकि geography जो है आपका यह प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी होता है और इसीलिए खास करके इसमें प्रैक्टिकल वाले नंबर भी इसमें ऐड होते हैं। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए इसमें आपको थ्योरी वाले में थोड़ा सा हो सकता है कि नंबर कम दिया जाए, क्योंकि प्रैक्टिकल वाला नंबर भी इसी में आपको काउंट करना होता है, मतलब वो लोग करते हैं। तो इसलिए जो यहाँ पर मार्क्स होते हैं थोड़े से कम मार्क्स मिलते हैं। हालांकि मार्क्स कम मिलने का मतलब ये नहीं है कि आपको उत-, मतलब प्रैक्टिकल वाला कुछ मार्क्स आप निकाल दीजिएगा लगभग 25 नंबर का, तो वो आपको मिलता है आपकी कॉलेज की तरफ से। बाकी आप, अ, 75 का आपका पेपर होता है तो उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। चले अब जानने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। खंड बा से अत-, लघु उत्तरीय और खंड सा से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, उनको भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए हम चर्चा करते हैं अ, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों पर। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था एग्जाम में, या पूछा जा सकता है और कई बार पूछा गया पिछले 2 वर्षों में। आप देखिएगा 2022 और 2023 में लगातार ये प्रश्न आ रहा है। आपकी बार भी ये प्रश्न आएगा और ये प्रश्न हमेशा आएगा, ये बात ध्यान रखें। चूंकि आप पढ़ रहे हैं भौतिक भूगोल, physical geography, तो physical geography क्या है उसको तो आपको जानना पड़ेगा, तो इसीलिए आपको पढ़ना पड़ता है। देखिए, भौतिक भूगोल की परिभाषा दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। भौतिक भूगोल किसे कहते हैं, सबसे पहले ये जानिए। भौतिक भूगोल की अगर बात की है, सबसे पहले आप समझते हैं भौ-, ज-, भूगोल के शब्द को। भूगोल जो है ये खास करके geography, अ, अंग्रेजी में भूगोल को geography कहते हैं। संस्कृत की अगर बात की है तो भू और गोल मिला करके बनता है, यानी गोलाकार पृथ्वी का अध्ययन ही भूगोल कहलाता है।
लेकिन जो geography शब्द है ये ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर के बना है। एक शब्द है जियो, जियो का मतलब होता है पृथ्वी या अर्थ, और दूसरा शब्द होता है ग्राफी, जिसका मतलब होता है डिस्क्रिप्शन या फिर वर्णन करना। मतलब geography का अगर सामान्य अर्थ देखें या शाब्दिक अर्थ देखें तो इसका मतलब होता है पृथ्वी का वर्णन करना या पृथ्वी के संबंध में विवरण प्रस्तुत करना। ये सीधा सा मतलब होता है भूगोल का। अब भौतिक भूगोल की अगर बात की जाए तो भौतिक भूगोल जो है भूगोल की एक शाखा होती है, और भौतिक भूगोल एक ऐसी शाखा होती है जिसके अंतर्गत भौतिक वातावरण का हम लोग अध्ययन करते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है objective वाले Model paper में कि भूगोल एक गत्यात्मक विषय है, एक डायनामिक विषय है, और इसी के साथ साथ और इसीलिए खास करके क्या होता है, समय के साथ साथ भौतिक भूगोल की जो परिभाषा होती है, जो इसका विषय क्षेत्र है, भौतिक भूगोल का स्कोप है, वो लगातार आपको बदलता हुआ नजर आएगा। आप जो भौतिक भूगोल आज के पच्चीस तीस साल पहले देखते थे या लगभग दो सौ साल पहले जो भौतिक भूगोल आप पढ़ते थे, आज उस भौतिक भूगोल में बहुत अंतर आपको देखने को मिला होगा। तो भौतिक भूगोल चूँकि एक गत्यात्मक विषय है, डायनामिक सब्जेक्ट है, चूँकि इसमें परिवर्तन होता रहता है समय के साथ साथ, तो इसीलिए समय के साथ साथ इसकी परिभाषा भी लगातार बदलती रहती है। लेकिन फिर भी कुछ विद्वानों ने भौतिक भूगोल की परिभाषा अपने अपने हिसाब से दी है। उन्हीं विद्वानों की एक आध परिभाषा को हम लोग यहाँ पर लिखेंगे और अच्छे तरीके से आपको नंबर एग्जामिनर दे देगा। तो जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ ये बातें भी आपको वहाँ पर लिखनी है कि भाई प्राचीन काल में इसका अ, मतलब geography का स्वरूप अलग था, भौतिक भूगोल का स्वरूप अलग था, आज वर्तमान की दृष्टि से देखें अलग है, चूँकि बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो गया है। भौतिक भूगोल मुख्य रूप से वैज्ञानिकता की तरफ ज़्यादा झुका हुआ है और मानवता की तरफ कम झुका हुआ है। भौतिक भूगोल में बेसिकली जीवमंडल, जैवमंडल का अध्ययन करते हैं। अब जैवमंडल में तीन मंडल शामिल हैं, एक स्थल मंडल, एक जल मंडल और एक वायुमंडल। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इन्हीं का अध्ययन किया जाता है भौतिक भूगोल के अंतर्गत। सबसे सरल और सबसे ज़बरदस्त परिभाषा यही है कि geography is the interpretative description of the relief features, मतलब भू आकृति विज्ञान पृथ्वी के उच्चावचों का एक व्यापक वर्णन करता है, वारेस्टर कहते हैं। और ख़ास करके जो जियो मतलब जियोमॉर्फोलॉजी होता है उसी को बोलते हैं भू आकृति विज्ञान। और जियोमॉर्फोलॉजी भी एक प्रकार से आप देखते हैं ये भूगोल के विषय क्षेत्र में आती है और ख़ास करके ये physical geography का ही एक अंग है। हालांकि यहाँ पर जियोमॉर्फोलॉजी हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, भू आकृति विज्ञान नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन भू आकृति विज्ञान का अध्ययन भौतिक भूगोल के अंतर्गत किया जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, यहाँ पर एक विद्वान है आर्थर होम्स, बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा देते हैं भौतिक भूगोल की। आर्थर होम्स महोदय कहते हैं कि भौतिक भूगोल जानते हैं क्या है? भौतिक पर्यावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल होता है। सिंपल सी परिभाषा ये बताते हैं।
अच्छा, भौतिक पर्यावरण क्या होता है? आर्थर होम्स आगे कहते हैं कि भौतिक भूगोल के अंतर्गत ग्लोब के धरातलीय उच्चावच, उच्चावच मतलब जो भू आकृति विज्ञान है, जियोमॉर्फोलॉजी जो मैंने आपको बताया था। अब उच्चावच क्या होता है? तीन श्रेणी के उच्चावच आपको मिलेंगे पूरे के पूरे पृथ्वी पर, तीन श्रेणी के, एक प्रथम श्रेणी के उच्चावच, एक होंगे द्वितीय श्रेणी के उच्चावच और एक होंगे तृतीय श्रेणी के उच्चावच। प्रथम श्रेणी के उच्चावच का मतलब होता है कि जो पहले पहले बने हैं, मतलब कि जैसे महाद्वीप की उत्पत्ति पहले हुई, महासागरों की उत्पत्ति पहले हुई, तो एक प्रकार से ये प्रथम श्रेणी के उच्चावच, महाद्वीप और महासागर ये प्रथम श्रेणी के उच्चावच है। फिर महाद्वीपों और महासागरों से जो कुछ चीज़ें बनी हैं, जैसे कि महाद्वीपों पर पर्वतों का निर्माण हुआ, भ्रंश का निर्माण हुआ, पठार बने, मैदान बने, ठीक है, तमाम सारी झीलें बनी, तो ये सब जो है ये सब द्वितीय श्रेणी के उच्चावच हैं। क्लियर, समझ रहे हैं चीज़ों को? द्वितीय श्रेणी के उच्चावच जो कि महासागरों और महाद्वीपों के द्वारा बने हैं, ठीक है, उस पर उन पर बने हैं, उसके बाद बने हैं, तो द्वितीय श्रेणी के उच्चावच। फिर उसके बाद तृतीय श्रेणी के उच्चावच में क्या होता है? तृतीय श्रेणी, अच्छा जो द्वितीय श्रेणी के उच्चावच होते हैं वो अंतर्जात बलों के कारण बनते हैं, और जो तृतीय श्रेणी के उच्चावच होते हैं वो बहिर्जात बलों के कारण होते हैं। बहिर्जात बल में जैसे कि अपरदन, अपक्षय, इन सभी के द्वारा निक्षेपण के द्वारा तमाम प्रकार की स्थलाकृतियाँ बनती हैं। जैसे नदियाँ जब बहती हैं तो अपरदन अपरदन करती हैं, तमाम प्रकार के मलबे को अपने साथ बहाती हैं और वो ला करके उसी मलबे को कहीं पर छोड़ देती हैं, डेल्टा का निर्माण हो जाता है। और कहीं कहीं पर वायु जो होती है अपने साथ बालू उड़ा ले जाती है, फिर कहीं पर छोड़ देती है, तो उससे कई प्रकार की आकृतियाँ बन जाती हैं। तो तृतीय श्रेणी के उच्चावच जो होते हैं वो बहिर्जात बलों के कारण बनते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। जैसे कि सागरीय जल, भूमिगत जल, पवन, हिमनद, हिमानी, इन सभी के द्वारा या अपक्षय, अपरदन, निक्षेपण के द्वारा जो स्थलाकृतियाँ बनती हैं वो तृतीय श्रेणी की उच्चावच होती है। जैसे डेल्टा हो गया, गार्ज हो गया, ठीक है, ये सब जो निर्माण होती हैं। इसके अलावा और भी चीज़ें जो बनती हैं, खास करके जो नदियों के द्वारा बनती हैं या खास करके वायु के उड़ने से बनती हैं, मतलब वायु के द्वारा जो चीज़ें उड़ा करके लाई जाती हैं और फिर कहीं पर निक्षेपित कर दी जाती है। निक्षेपण मतलब होता है छोड़ना, मलबों को छोड़ना निक्षेपण कहलाता है। तो ये होता है एक प्रकार से भू आकृति विज्ञान के अंतर्गत इन्हीं सभी चीज़ों का जो उच्चावच है उसी का अध्ययन किया जाता है। तो तीन प्रकार के उच्चावच होते हैं, मैंने आपको बता दिया। तो आर्थर होम्स कहते हैं कि जो भौतिक पर्यावरण होता है उसी का अध्ययन ही भौतिक भूगोल होता है। अब आगे वो और भी डिटेल में बताते हैं आर्थर होम्स कि जो भौतिक पर्यावरण होता है, जो खास करके जो फिजिकल जो इन्वायरमेंट होता है उसके अंतर उसके अंतर्गत ग्लोब के जो ग्लोब मतलब समझ रहे हैं ना, पृथ्वी के जो ऊपरी भाग है, तो पृथ्वी के या ग्लोब के धरातलीय उच्चावच यानी भू आकृति विज्ञान में खास करके सागर, महासागर, समुद्र विज्ञान, इन सभी का अध्ययन, वायु का जलवायु विज्ञान, इन सभी के विवरणों का अध्ययन किया जाता है। कुल मिलाकर के यही बताते हैं भौतिक भूगोल की परिभाषा को देते हुए आर्थर होम्स। इमैनुअल कांट बड़े ज़बरदस्त भूगोलवेत्ता हैं। वो कहते हैं कि भौतिक भूगोल को बहुत ज़्यादा महत्व प्रदान किया इन्होंने और कहा कि भौतिक भूगोल विश्व के ज्ञान का प्रथम भाग है और वास्तव में सारभूत प्रारंभिक तथ्य भी है जिसके द्वारा विश्व के वस्तुबोध को हम समझ सकते हैं। ये कहते हैं इमैनुअल कांट की physical geography is the first part of knowledge of the world, indeed it is essential preliminary या preliminary for understanding our perception of world. मतलब कि वही चीज़ जो मैंने आपको बताई कि भाई ये पहला ज्ञान का भाग है भौतिक भूगोल, और ख़ास करके अगर देखें तो सारभूत प्राथमिक तथ्य या प्रारंभिक तथ्य होता है जिसके द्वारा विश्व के वस्तु बोध को या विश्व को हम लोग जान पाते हैं, समझ पाते हैं। यही बात इमैनुअल कांट कहते हैं। इसके अलावा अलग अलग विद्वान अलग अलग तरीके से परिभाषा देते हैं। टार और वान एंजल कहते हैं कि भौतिक भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी के भौतिक स्वरूपों तथा उसके मानों पर क्या प्रभाव पड़ते हैं उसका वर्णन किया जाता है। ए के लोबक कहते हैं कि जीवन तथा भौतिक पर्यावरण या भौतिक वातावरण के संबंधों का अध्ययन भूगोल का विषय है तथा मात्र भौतिक वातावरण का अध्ययन भौतिक भूगोल होता है। तो इस प्रकार से भौतिक भूगोल की परिभाषा भी अलग-अलग विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से दी है। अगर मुख्य रूप से मैं बताऊं तो भौतिक भूगोल के अंतर्गत स्थलमंडल का अध्ययन किया जाता है जिसमें भू आकृति विज्ञान शामिल है। जलमंडल का अध्ययन किया जाता है जिसको समुद्र विज्ञान के द्वारा समझा जाता है। वायुमंडल का अध्ययन किया जाता है जो भौतिक भूगोल में, जिसमें खास करके जिसके जलवायु विज्ञान के अंतर्गत वायुमंडल का अध्ययन किया जाता है, तो जलवायु विज्ञान भी इसकी एक शाखा है। और जीवन मंडल यानी जैवमंडल का भी अध्ययन किया जाता है इन सभी का, और इन सभी के जो अंतःक्रियाएं होती हैं जो पारस्परिक, उसका भी अध्ययन भौतिक भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। वायुमंडल का जीवमंडल से क्या संबंध है, स्थल मंडल का जीवमंडल के साथ क्या संबंध है, इन सभी का अध्ययन किया जाता है। मैं अगर एक चित्र की भांति आपको समझाऊं तो मैं और अच्छे तरीके से आपको बता पाऊंगा। जैसे मान लेते हैं, एक मिनट में एक सर्कल ले लेता हूँ। देखिए ये सर्कल एक हो गई, ठीक है, दूसरी सर्कल ये मैंने ले लिया, एक मिनट, देखिए अब यहाँ पर तीन सर्कल आपको दिख रही हैं। अब ये जो बीच वाली सर्कल है ये किसकी है, एक मिनट, ये जो बीच वाली सर्कल है ये जीवमंडल की सर्कल है, ठीक है। अब इसमें देखिए ये वाला जो भाग आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये देखिए थोड़ा थोड़ा भाग ये, ठीक है, ये सम्मिलित है। देखिए ये स्थल मंडल हो जाएगा एक, एक हो जाएगा वायुमंडल और एक हो जाएगा जलमंडल। क्लियर। अब जो जीवमंडल है, चूंकि जीवन आपको स्थल में भी दिखेगा, जीवन आपको वायु में भी दिखेगा और जीवन आपको जल में भी दिखेगा, तो आप देखेंगे इन्हीं सभी को मिला करके पूरा का पूरा मिला लेंगे तो उन्हीं का अध्ययन किया जाता है भूगोल के अंतर्गत, यानी भौतिक भूगोल के अंतर्गत। तो विशेष भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र में चार चीज़ें मुख्य रूप से शामिल है, एक स्थल मंडल, एक वायुमंडल, एक जलमंडल और ये बीच का आपका जैवमंडल। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये हो गया आपका कुछ भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र की बातें जो मैंने आपको बताई।
आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। आपसे अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछेगा, लघुत्तरीय पूछे, दीर्घोत्तरीय पूछे, कुछ भी पूछेगा भौतिक भूगोल से रिलेटेड, आप आसानी से समझा पाएंगे अगर आपने जो मैंने अभी अभी आपको बताया समझा होगा। दूसरा प्रश्न आप देखेंगे, भौतिक भूगोल की उत्पत्ति का सिद्धांत बताएं, सॉरी पृथ्वी की उत्पत्ति का सिद्धांत बताएं। पृथ्वी की उत्पत्ति के सिद्धांत की अगर बात की जाए तो जो सिद्धांत ब्रह्मांड की उत्पत्ति का है वही सिद्धांत पृथ्वी की उत्पत्ति का भी रहा है। आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति या पृथ्वी की उत्पत्ति का सर्वमान्य सिद्धांत है बिग बैंग सिद्धांत, बिग बैंग थियरी। और खास करके इस परिकल्पना को 1920 ईस्वी में एडविन हबल ने प्रमाण दिए थे कि खास करके ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, और उसको दिया था इस सिद्धांत को, बिग बैंग थियरी को, जॉर्ज लेमन तेरे ने। और जॉर्ज लेमन टेरे की अगर बात की जाए तो बेल्जियम के पादरी थे ये, इन्होंने ही महाविस्फोट का सिद्धांत दिया था, बिग बैंग थियरी का दिया था। लेकिन इसको आगे चल करके 1920 ईस्वी में एडविन हब्बल ने इस सिद्धांत में थोड़ा सा और थोड़ा सा और आगे बढ़ाया इसको, और इसको उन्होंने कहा कि भाई ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है जब से बिग बैंग वाली घटना घटित हुई है। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। मुख्य रूप से और कई सारे सिद्धांत इसको लेकर के दिए गए हैं। उन सिद्धांतों में अगर देखें तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो पृथ्वी के बारे में अगर बात की जाए तो कई सारे सिद्धांत आए हैं, और मानव का संबंध जितना पृथ्वी से जुड़ा हुआ है उतना किसी अन्य ग्रह से नहीं जुड़ा हुआ, क्योंकि पृथ्वी जो है सौरमंडल का एक ग्रह है और इसकी उत्पत्ति सौरमंडल के अन्य ग्रहों के साथ ही हुई है। तो सौरमंडल की जब उत्पत्ति हुई होगी तभी आप देखते हैं ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई होगी उसी विधि के द्वारा। इसीलिए पृथ्वी की उत्पत्ति की बात करें, सौरमंडल की उत्पत्ति की बात करें या फिर ब्रह्मांड की उत्पत्ति की बात करें, आपको उन्हीं सिद्धांतों का वर्णन करना है। अब इसमें मुख्य रूप से दो प्रकार के सिद्धांत होते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति के। कौन कौन से भैया? पहला सिद्धांत और एक एक दूसरा सिद्धांत। पहले सिद्धांत में होता है एक तारक परिकल्पना। एक तारक परिकल्पना का मतलब क्या होता है? जिसकी उत्पत्ति क्या हुई है, एक तारा उस एक तारे से हुई है, एक चीज से हुई है, उसको एक तारक परिकल्पना, या जिसको आप बोलते हैं धार्मिक विचारधारा, एक को बोलते हैं आप वैज्ञानिक विचारधारा। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो एक तारक परिकल्पना जो है उसमें जो है उसको बोलते हैं अद्वैतवादी परिकल्पना, और जिसमें द्वैतारक परिकल्पना उसको बोलते हैं द्वैतवादी संकल्पना। ठीक है, अंग्रेजी में बोले तो मोनोइस्टिक कॉन्सेप्ट बोलते हैं अद्वैतवादी संकल्पना को, एक तारक परिकल्पना को, जिसमें एक तारे से या एक पिंड से उत्पत्ति हुई है संपूर्ण ब्रह्मांड की। द्वितारक वाले बोलते हैं कि भाई दो चीज़ों से या उससे अधिक चीज़ों से मिलकर के ब्रह्मांड के निर्माण हुआ, दो तारों से मिलकर के। ठीक है, तो उसको बोलते हैं डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट। अब हम समझते हैं कौन से सिद्धांत जो हैं आपकी पृथ्वी की उत्पत्ति के एक तारक हैं या अद्वैतवादी हैं, और कौन से आपके द्वितारक हैं या फिर द्वैतवादी हैं। एक तारक परिकल्पना की अगर बात की है तो उसमें नाम आता है सबसे पहले इमैनुअल कांट का। इमैनुअल कांट की एक एक सिद्धांत है वाव्य राशि परिकल्पना, बड़ी फेमस परिकल्पना है। 1755 ईस्वी में जर्मनी के दार्शनिक थे इमैनुअल कांट, उन्होंने पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में वाव्य राशि परिकल्पना का प्रतिपादन किया, और न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का जो नियम है उसी पर आधारित है ये वाव्य राशि परिकल्पना। चर्चा करेंगे इस पर किसी दिन।
दूसरा जो सिद्धांत है इसका पृथ्वी की उत्पत्ति का, वो है लाप्लास महोदय की निहारिका परिकल्पना। ये भी एक तारक परिकल्पना है, ये बात ध्यान रखेंगे। निहारिका परिकल्पना की अगर बात की जाए तो फ्रांस के निवासी थे, खगोल शास्त्री थे, गणित के विद्वान हैं अच्छे खासे लाप्लास महोदय। सत्रह सौ छियानबे में उनकी एक पुस्तक आती है exposition of the world system, और उसी पुस्तक में इन्होंने निहारिका परिकल्पना का प्रतिपादन किया लाप्लास महोदय ने। तीसरे विद्वान है भैया, उनका नाम है लाकियर। लाकियर महोदय ने एक परिकल्पना दी है उल्कापिंड परिकल्पना। उल्कापिंड परिकल्पना बड़ी फेमस परिकल्पना रही है, तो एक परिकल्पना ये भी एक तारक परिकल्पना है। फिर चौथी परिकल्पना आती है एक तारक परिकल्पना में जेम्स जीन्स की परिकल्पना। जेम्स जीन्स की परिकल्पना की अगर बात की जाए तो जेम्स जीन्स की जो परिकल्पना है वो बड़ी फेमस परिकल्पना है, उसको बोलते हैं ज्वारीय परिकल्पना। तो ज्वारीय परिकल्पना जो है वो भी एक तारक परिकल्पना है। तो ये चार परिकल्पनाएं एक तारक परिकल्पना है। कौन कौन सी? कांट की वाव्य राशि परिकल्पना, लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, लाकियर की उल-, उल्कापिंड परिकल्पना और जेम्स जीन्स की ज्वारीय परिकल्पना। अब बात करते हैं द्वैतारक परिकल्पना में। द्वैतारक परिकल्पना में सबसे पहले विद्वान आते हैं चेम्बरलिन और मोल्टन। चेम्बरलिन और मोल्टन ने मिलकर के एक सिद्धांत दिया, उसका नाम है ग्रहाणु परिकल्पना या ग्रहाणु सिद्धांत। तो ये हो गया ग्रहाणु सिद्धांत। दूसरा, दूसरे विद्वान आते हैं रसेल। रसेल का एक सिद्धांत है, तो वो भी एक प्रकार से उन्होंने दिया, रसेल का सिद्धांत भी द्वितारक है। इसके अलावा फ्रेड होयल और लिटिलटन का एक सिद्धांत है नोवा का परिकल्पना या नोवा सिद्धांत। तो इस प्रकार से ये तीन सिद्धांत जो है द्वितारक परिकल्पना से रिलेटेड है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से पृथ्वी की उत्पत्ति के ये सिद्धांत है जिसके बारे में हमने चर्चा करी, विस्तार से हमने बताया। एक दिन मैं समीक्षा करूंगा, इन सभी सिद्धांतों पर चर्चा करूंगा, तो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम लोग विस्तार से इन चीज़ों पर, इन पर फोकस करेंगे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन आप देखेंगे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना बताएं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की अगर बात की जाए तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना के विषय में अभी तक सही ज्ञान हम लोगों को नहीं प्राप्त हुआ है, या जो कुछ भी ज्ञान प्राप्त है वो पूर्ण ज्ञान नहीं है, अभी भी अपूर्ण ज्ञान है। क्योंकि भूकंप से कुछ विश्वसनीय जानकारी अवश्य हमको प्राप्त होती है उनकी तरंगों के माध्यम से, लेकिन पृथ्वी की आंतरिक संरचना की अगर बात की जाए तो उसके विषय में अगर आप जो ज्ञान हमको प्राप्त होता है वो मुख्य रूप से उनको हम तीन भागों में, मतलब कि हाँ तीन भागों में बांट सकते हैं। जैसे कि अगर बात की जाए, एक तो आप प्राकृतिक साधन है और एक पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित सिद्धांत हैं और एक, एक प्रकार से प्राकृतिक साधन है। अब देखें, आप प्राकृतिक साधनों की अगर बात की जाए तो हमको पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पता चलता है, एक तो दाब के द्वारा, एक घनत्व के द्वारा और एक तापमान के द्वारा। मतलब घनत्व यानी डेंसिटी, दबाव यानी प्रेशर, तापमान यानी टेम्परेचर। तो ये आर्टिफिशियल सोर्सेस हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना या interior constitution of the earth, इसको समझने के लिए। क्लियर? ये बात ध्यान रखेंगे। तो घनत्व के द्वारा, दबाव के द्वारा और तापमान के द्वारा हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पता लगाते हैं। ये अप्राकृतिक साधन है। दूसरा साधन जो है वो है प्राकृतिक साधन, या फिर एक बोले तो दूसरा साधन है बा वाला जो है वो है पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी जो सिद्धांत आए हैं, उन सिद्धांतों के साक्ष्यों के हिसाब से देखें तो कुछ पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में हम पता लगा पाते हैं। जैसे तमाम सारे सिद्धांत आए हैं, उन सिद्धांतों में ज्वारीय परिकल्पना हो गई, नोवा सिद्धांत हो गया, ठीक है, वाब्य राशि हो गई, निहारिका उल्का पिंड परिकल्पना, ठीक है, इस प्रकार से ग्रहाणु परिकल्पना, इन सभी के द्वारा आप पता लगा पाते हैं कि भाई पृथ्वी की उत्पत्ति किस तरीके से हुई है, और जब चूँकि जिस तरीके से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है उसके हिसाब से हम पता लगा पाएंगे कि पृथ्वी के अंदर में क्या चीज़ें छुपी हुई हैं और क्या चीज़ें हैं। क्लियर? तो एक तो ये हो गया, लेकिन ये भी प्रमाणिक नहीं है, न ताप न दाब ताप घनत्व वाला प्रमाणित है उतना ज़्यादा, न पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित सिद्धांतों के अकॉर्डिंग वो सही तरीके से डिफाइन हो पाता है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। तो डिफाइन कैसे होता है? कुछ सही तथ्य मिलते हैं आपको सावाले से, यानी कि प्राकृतिक साधनों से, नेचुरल सोर्सेस से। नेचुरल सोर्सेज में एक तो ज्वालामुखी जो आते हैं, जो कि ज्वालामुखी पृथ्वी के अंदर से निकलता है, तो ज्वालामुखी के जो मलबे होते हैं उनका जब हम अध्ययन करते हैं तो हमको हमको क्या होता है भैया, आसानी से पता चल जाता है कि भाई पृथ्वी के अंदर क्या है। तो कुछ हद तक हम लोग ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा जो मैग्मा है उससे पता लगा लेते हैं कि भाई पृथ्वी के अंदर क्या चीज़ें हैं और कैसे चल रही है। तो एक तो वोल्केनिक जो एक प्रकार से उद्गार होते हैं, ज्वालामुखी उद्गार जो होता है उससे पहला, ठीक है, इसमें पहला ज्वालामुखी के द्वारा, और दूसरा होता है भूकंप के द्वारा, ठीक है। तो भूकंप के दौरान क्या होता है, पृथ्वी में कई प्रकार की लहरें उत्पन्न होती हैं, उनको भूकंपीय लहर कहा जाता है, ठीक है। उन लहरों में एक तो प्राथमिक समूह होती हैं, सबसे अधिक वेगवान होती हैं, ठोस भाग में अत्यधिक गति से तीव्र प्रवाहित होती हैं। तो पृथ्वी की केंद्र से आती हैं जो गैसें होती, मतलब जो लहरें होती हैं, जो यहाँ पर आकर के झकझोर देती हैं एकदम से। तो जो प्राथमिक लहरें होती हैं अगर वो कहीं से गुजर नहीं, मतलब गुजरती हैं तो एक प्रकार से वो ठोस भाग में अत्यधिक तीव्र से प्रभावित होती है। तो प्राथमिक किरणें आएंगी, मतलब प्राथमिक जो लहरें हैं वो आएंगी तो पता लगेगा भाई पृथ्वी का आंतरिक भाग ठोस है या लचीला है, कैसा है, वो चीज़ें प्राथमिक लहरें डिफाइन करती हैं। द्वितीयक लहरें जो होती हैं तरल भाग में वो गायब हो जाती हैं, तो हमको पता चलता है जहाँ पर द्वितीयक लहरें जो होती हैं, जो सेकेंडरी वेव्स होती हैं भूकंप की, जहाँ पर वो गायब हो जाती हैं वहाँ पर हमको पता चलता है कि भाई यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तरल भाग है। क्लियर। धरातलीय लहरें एक होती हैं, ठीक है, जिनको आप लॉन्ग पीरियड वेव्स बोलते हैं, एल वेव्स, ठीक है। पृथ्वी के ऊपरी भाग को ही प्रभावित करती है ये, इसकी गति कम होती है, मार्ग लंबा परंतु सबसे अधिक भयंकर होता है धरातलीय लहर का। तो इस प्रकार से इन तीनों लहरों के माध्यम से, इन तीनों तरंगों के माध्यम से हम लोग पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पता लगाते हैं। तो ये तो रही कुछ बातें पृथ्वी की आंतरिक संरचना को लेकर के भौतिक साधनों के अकॉर्डिंग अगर देखें तो। लेकिन कुछ विद्वान जो है ऐसे उसको कई तरीके से बांटते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना को। डॉक्टर स्वयं महोदय की अगर बात करें तो उन्होंने बांटा है, जैसे पृथ्वी की अगर आंतरिक संरचना की अगर बात की जाए तो कुछ ऐसे पृथ्वी की आंतरिक संरचना को हम ऐसे बांट सकते हैं, ठीक है। ये पृथ्वी का जो है ऊपरी वाला हिस्सा, ये अंदर चले।
एक बार क्या हुआ कि रूस नामक एक स्थान, मतलब रूस नामक देश है एक, आप सभी को पता होगा दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला देश है रसिया, रूस। और रूस में कोला नामक एक स्थान है, उसी स्थान पर वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक शोध किया कि भाई हम चलो हम लोग करते हैं, ऐसा करते हैं, एक मशीन बनाते हैं और उस मशीन से खुदाई करते हैं और पृथ्वी के अंदर देखते हैं कि भाई है क्या। खूब गहरा गड्ढा खोदा जाएगा। खुदाई प्रारंभ होती भैया, बहुत दिनों तो खुदाई चलती रही। कुल मिलाकर के हम लोग 12 किलोमीटर तक वहाँ पर वैज्ञानिकों ने खुदाई करी। 12 किलोमीटर तक जाते जाते क्या हुआ, कई सारी मशीनें गल गईं, लोहे की मशीनें, बहुत बहुत एक प्रकार से ठोस धातुओं की बहुत ज़्यादा गहरे गहरे मतलब कि बहुत अच्छे अच्छे घनत्व वाली जो चीज़ें थी वो सब गल गई अंदर। इतना ज़्यादा तापमान था कि वो मशीनें ख़राब होती चली गईं, उनके पुर्जे गलने प्रारंभ हो गए, तो खुदाई नहीं हो पाई। बारह किलोमीटर तक रूस के कोला नामक क्षेत्र पर खुदाई हुई, उसके बाद में फिर संभव नहीं हो सकी खुदाई। तो खुदाई करके तो आप पता ही नहीं लगा पाएंगे, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो पृथ्वी में तीन भाग है मुख्य रूप से, अगर देखें एक कोर है और एक मतलब अच्छा एक है आपका क्रस्ट, एक है मेंटल और एक है कोर, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। क्रस्ट, मेंटल और कोर ये भूकंपीय तरंगों की गति से उनके प्रमाण लगाए गए हैं। लेकिन कुछ विद्वान जैसे स्वयं महोदय हैं वो एक प्रकार से सियाल सीमा निफे बताते हैं, वो रासायनिक विधि से। सियाल जो ऊपरी भाग है पृथ्वी की सियाल बोलते हैं, चूँकि इसमें सिलिकॉन, एस आई माने सिलिकॉन, एल ए एल माने एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की अधिकता ऊपरी भाग में है, उसको सियाल बोलते हैं। बीच वाले को सीमा बोलते हैं, एस I M A, ठीक है, सीमा। एस आई मतलब होता है सिलिकॉन, ठीक है, और एम ए का मतलब क्या होता है मैग्नीशियम, तो सियाल सीमा, ओके। और अगला जो होता है आपका निफे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं N I F E, NiFe, N I मतलब होता है निकल और एफ ई का मतलब होता है फेरस, ठीक है, यानी लोहा। तो जो ये आंतरिक कोर है बहुत ज़्यादा ठोस है। तो इस तरीके से उन्होंने बताया कि भाई सियाल चूँकि सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की अधिकता के कारण से जो ऊपर आपका मतलब ऊपरी वाला जो क्रस्ट है, क्रस्ट जो है उसमें सियाल मतलब सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की अधिकता ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। और अच्छा क्रस्ट को भी हम ऊपरी क्रस्ट और निचले क्रस्ट में दो भागों में बांटते हैं, क्योंकि ऊपरी क्रस्ट का जो घनत्व है दो दशमलव आठ है और निचले क्रस्ट का जो है वो तीन घनत्व है उसका, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और दूसरा होता है मेंटल, तो मेंटल में सिलिकॉन और मैग्नीशियम की अधिकता पाई जाती है। और निफे में अगर बात की जाए तो उसको बोलते हैं कोर, और इसमें आप देखिएगा तो जो है निकल और फेरस यानी लोहे की अधिकता बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो इस प्रकार से ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना को लेकर के रासायनिक विधि के द्वारा बताई गई। तो ये सब मैंने आपको बता दिया पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में कुछ चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, चौथा प्रश्न है भूसन्नति क्या है, फटाफट से आप बताएंगे भूसन्नति किसे कहते हैं।
भूसन्नति बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जियो सिंक्लाइन बोलते हैं इसको। तो भूसन्नति मुख्य रूप से जो स्थलीय भाग पर स्थित उथला जलीय भाग होता है जिसमें लगातार जल छटों के साथ धसाव होता रहता है, वो भूसन्नति कहलाता है। ठीक है, और इस संकल्पना का प्रतिपादन जो किया था भूसन्नति का, सबसे पहले जेम्स हॉल महोदय ने किया, फिर इसके बाद में इस शब्दावली का नामकरण डाना विद्वान है, एक डाना नामक वैज्ञानिक हैं, उन्होंने किया, जबकि इसका वास्तविक विकास जो है वो हाग महोदय ने कर किया। सबसे पहले इसका प्रयोग किसने किया? जेम्स हॉल ने, फिर उसके बाद में डाना महोदय, फिर उसके बाद में वास्तविक जो विकास किया भूसन्नति का या उसके बारे में विस्तार से चर्चा करी वो हॉग महोदय ने करी है। भूसन्नति की अगर बात करें या जियोसिंक्लाइन की बात करें तो पृथ्वी के भूपटल पर पाई जाने वाली सबसे लंबी सकरी गर्त या खाई मान सकते हो इसको एक प्रकार से, और महाद्वीपों के तटीय क्षेत्र में ये खाई उत्पन्न होती है और इसमें दोनों ओर महाद्वीपों से जो अपर्दित पदार्थ होते हैं उनका निक्षेपण होता है, मतलब नदियाँ जो होती हैं वो कहीं मतलब अलग से जो मलबा होता है बहा करके लाती हैं और समुद्रों में जब गिराती हैं तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ये महाद्वीपों के एकदम तलीय किनारे होते हैं और इधर से भी मलबा आ रहा होता है, इसमें गिरता है और इधर भी मलबा गिर रहा होता है। इसके कारण से क्या होता है, लगातार धंसती चली जाती है, इस पर प्रेशर दबाव बनता चला जाता है। तो ये एक जो है सकरी एक प्रकार से सकरा गड्ढा बन जाता है। इसी सकरी गड्ढे को इसको बोलते हैं क्या, सिंकलाइन बोलते हैं, जियो सिंकलाइन बोलते हैं। तो इसमें दोनों और महाद्वीपों से अपरदित पदार्थों का निक्षेपण लगातार होता रहता है, जिससे धसाव की क्रिया घटित होने लगती है। और इसके कारण से क्या होता है, इसके कारण से क्या होता है, वलित पर्वतों का निर्माण भी होता है। कैले कैसे होता है वलित पर्वतों का निर्माण? जो कोबर का भूसन्नति सिद्धांत है यही तो बताता है कि क्या होता है कि लगातार जब निक्षेपण होता रहता है तो इस पर चूंकि दबाव बढ़ता जाता है, इस पर दबाव बढ़ेगा तो क्या होगा, खिंचाव पड़ेगा। जैसे किसी तार पर अगर आप कपड़ा फैलाएंगे, बीच में बीच में किसी तार पर आप कपड़ा फैलाइए तो कपड़ा जब गीला होता है तो बीच में फैलाएंगे तो आपका जो किनारा वाला पोजीशन होता है ये उठ जाता है, किनारे वाला पोजीशन जो होता है वो उठने लगता है और बीच का जो कि जब धसेगा तो किनारे का ऑटोमेटिक उठ जाएगा। क्लियर? क्योंकि जो बीच वाला भाग होगा तार वो नीचे दबेगा, और जब वो नीचे दबेगा तो उधर वाला जो भाग होगा किनारे वाला वो उठा हुआ प्रतीत होगा। अब ऐसे से जब बहुत ज़्यादा लाद देंगे तो क्या होगा, एक समय आएगा कि ये तार यहाँ से यहाँ खूंटी उटी में आप बांधे होंगे ये टूट जाएगा, ठीक है, या फिर इधर वाला भी तार टूट जाएगा और दोनों आकर के आपस में लड़ेंगे। तो इस प्रकार से क्या हुआ कि दबाव इतना ज़्यादा इस पर हो गया कि ये जो है एकदम से ऊपर की तरफ गति करने लगा, ये इधर की गति करने लगा और आपस में क्या हुआ, आपस में ये जो दोनों टक, जो दोनों एक प्रकार से ये मुड़ेहरी दोनों जो जो बनी हुई है, मुड़ेहरी समझ रहे हैं ना, ये दोनों बॉर्डर बना हुआ है इसका जियो सिंक्लाइन वाला, ये आपस में टकराती हैं तो एकदम से क्या होता है, खूब वेग से जब टकराई आपस में जा करके, फिर जो यहाँ पर जो मलबा भरा था नदियाँ जो बहा करके लाई, वही ऊबड़ खाबड़ जो माटी पत्थर जो भी आया था यही ऊपर की ओर उठा। अब जब ये ऊपर की ओर उठा तो बहुत तेज, चूंकि ये छोटा सा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, लेकिन आप देखिए कि हिमालय से बड़े बड़े पर्वतों का निर्माण जो हुआ है इसी विधि के कारण हुआ है, ऐसे ही हुआ है। तो क्या हुआ, बहुत जा करके फिर क्या हुआ, वलित पर्वतों का निर्माण हुआ। वलित पर्वत मतलब ऐसे ऐसे पर्वत, जो हिमालय पर्वत है वलित पर्वत है, ठीक है, जिसमें वलन होता है। क्लियर।
वलन का मतलब सीधा सीधा होता है एक ऊपर चोटी एक घाटी, चोटी घाटी, चोटी घाटी, इस प्रकार से पर्वत, इसको वलित पर्वत बोलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे तो ये होती है भूसन्नति। पांचवा प्रश्न है भू संतुलन का अर्थ बताइए। भू संतुलन किसे कहते हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। भू संतुलन, भू संतुलन को अंग्रेजी भाषा में बोलते हैं आइसोस्टेसी। आइसोस्टेसी जो शब्द है ये ग्रीक भाषा के एक शब्द है, ग्रीक भाषा का आइसोस्टेटी, आइसोस्टेसियस, आइसोस्टेटियस जो शब्द है इससे बना हुआ है आइसोस्टेसी, ठीक है, और जिसका मतलब होता है समस्थिति या संतुलन। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। आइसोस्टेसी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था अमेरिकी भूवैज्ञानिक थे जे एच हटन, सॉरी डाना, मतलब सॉरी उन्होंने किया था, अमेरिकी भूवैज्ञानिक है डटन, डटन महोदय ने किया था। कब किया था भैया? अठारह सौ नवासी में किया था, ध्यान रखेंगे। अठारह सौ नवासी ईस्वी में भू संतुलन शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था किसने भैया? अमेरिकी भूवैज्ञानिक हैं डटन महोदय, उन्होंने किया था। और उन्होंने कहा कि भूपटल के विस्तृत खंड जैसे महाद्वीप हो गए, सागर की तली है, पर्वत है, पठार है, मैदान है, या अलग-अलग ऊंचाई वाले जो एक प्रकार से जो पठार हैं वो सब घूमती हुई पृथ्वी पर स्थिर और संतुलित रूप से खड़े हुए हैं। तो इन विभिन्न भूखंडों की ऊंचाई उनके घनत्व से रिलेटेड होती है। मतलब भूखंड कहीं पर कम घनत्व वाली चट्टानें हैं, कहीं पर ज़्यादा घनत्व वाली चट्टानें हैं, ठीक है। इस प्रकार से सबका भार अलग-अलग होता है, सबका भार एक रेखा के सहारे बराबर होगा, जिसे क्षतिपूर्ति तल कहा जाता है, समतोल तल कहा जाता है जिसको, ठीक है। और इस तल के सहारे सभी भागों पर भार अथवा दबाव होना चाहिए। और अगर मैं आपको इसके इसको सरल शब्दों में बताऊं तो जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं भू संतुलन का सीधा सा मतलब होता है, कहीं पर आप देखते हैं एक तरफ ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, सबसे ऊंची पहाड़ी, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? हिमालय पर्वत की चोटी है माउंट एवरेस्ट, ठीक है। माउंट एवरेस्ट जो चोटी है उसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, ठीक है। आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर लगभग आपका नौ किलोमीटर ऊंचा जो है ये चोटी आप मान सकते हो, लगभग कुछ किलोमीटर का मतलब कुछ मीटर की कमी है, लगभग डेढ़ सौ मीटर की कमी है, बाकी लगभग नौ किलोमीटर आप मान लीजिए। सबसे गहरी खाई जो है वो कहाँ पर है भैया? सबसे गहरी खाई है मेरियाना ट्रंच। मेरियाना जो ट्रंच है वो सबसे गहरा है और हिंद महासागर में स्थित है। सबसे गहरी खाई है, लगभग आप देखते हैं ग्यारह सौ तैंतीस, मतलब कि ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर की गहरी खाई है, मतलब लगभग ग्यारह किलोमीटर की गहरी खाई है जो है गहरी खाई। अब देखें एक तरफ सबसे ऊंची चोटी जो है आ नौ, नौ किलोमीटर ऊंची है, एक ग्यारह किलोमीटर गहरी खाई है, और एक बीच में आप देख रहे हैं ये जिस पर धरातल मैदान है जहाँ पर हम लोग रहते हैं, यहाँ पर हम लोग रहते हैं। तो भूमि का संतुलन जो बना हुआ है, चूँकि एक तरफ अगर इतना आठ किलोमीटर की ऊंचाई भी है तो एक तरफ खाई भी है, तभी तो बैलेंस बराबर है, पृथ्वी घूम रही है। अगर ऐसा ना हो, बराबर ना हो तो फिर दिक्कत नहीं आ जाएगी, बहुत दिक्कत आ जाएगी। कहीं पर अगर पठार है जो है एक किलोमीटर ऊंचा, तो वहीं पर एक देखते हैं गहरे गहरे जो है महासागर हैं, झील हैं, ठीक है, सागर हैं, समुद्र हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, कहीं पर ऊंचाई, कहीं पर खलाई, कहीं पर ऊबड़, कहीं पर खाबड़। तो इस प्रकार से कहीं पर अगर ऊंच है तो कहीं पर नीच भी है। पृथ्वी में उच्चावच जो है कहीं पर ऊंचा कहीं पर नीचा है, और इसी ऊंचे नीचे के होने से क्या होता है, तालमेल बैठा रहता है पृथ्वी का। तो पृथ्वी में तालमेल बैठना ही एक प्रकार से भू संतुलन होता है, भूमि का संतुलन बना रहना ही भू संतुलन होता है। समझ में आ रही चीज़ें? तो भू संतुलन के सिद्धांत की बुनियाद उस समय पड़ी जब अठारह सौ चौवन ईस्वी में सर जॉर्ज एवरेस्ट के नेतृत्व में भारत में त्रिकोणमिति एवं भूपृष्ठीय सर्वेक्षण करते समय कल्याण एवं कल्याणपुर, जो हिमालय से क्रमशः साठ मील और तीन सौ पचहत्तर मील की दूरी पर स्थित है दक्षिण में, उन्हीं स्थानों पर अक्षांशीय माप त्रिभुजीकरण तथा खगोलीय विधि के द्वारा ज्ञात करने पर पाँच दशमलव दो तीन छः सेकंड का अंतर आ गया। एरी महोदय ने इस अंतर का कारण हिमालय की निकटता बताया, जो अपनी आकर्षण शक्ति से पेंडुलम को आकर्षित कर रहा था, लेकिन प्राट महोदय की गणना के अनुसार यह अंतर पंद्रह दशमलव आठ आठ पाँच सेकंड का आना चाहिए था। अर्थात हिमालय का आकर्षण जितना होना चाहिए वो चीज़ बताई। प्राट महोदय की संकल्पना है भूमि संतुलन को लेकर के, एरी महोदय की अपनी संकल्पना है, जॉर्ज एरी की है, आर्थर होम्स की संकल्पना है, होमवर्ड और वोबी की संकल्पना है इसको लेकर के, भूमि संतुलन को लेकर के। तो भूमि संतुलन मुख्य रूप से क्या होता है, डॉक्टर सबिंदर सिंह जो कि बड़े अच्छे एक प्रकार से पुस्तक इनकी बड़ी फेमस है, physical geography की बड़ी फेमस पुस्तक है डॉक्टर सबिंदर सिंह जी की, बड़ी ज़बरदस्त पुस्तक है। तो आप में लगती भी है डॉक्टर सबिंदर सिंह की पुस्तक। डॉक्टर सबिंदर सिंह की अगर बात की जाए तो उन्होंने कहा कि परिभ्रमण करती हुई पृथ्वी के ऊपर स्थित क्षेत्रों में खास करके पर्वत, पठार और मैदान है एक तरफ, दूसरी तरफ गहराई में स्थित झील है, समुद्र हैं, ठीक है, और महासागर हैं। तो इनके द्वारा क्या होता है कि इनमें भौतिक और यांत्रिक स्थिरता की दशा को ही हम संतुलन की दशा कहते हैं, और भूमि पर संतुलन इन्हीं की वजह से बना हुआ है, एक तरफ ऊंचाई है तो दूसरी तरफ खलाई भी है। एक महोदय हैं स्टीयर्स महोदय, जे ए स्टीयर्स, उन्होंने कहा कि पृथ्वी के धरातल पर जहां कहीं भी संतुलन होता है वहां पर बराबर धरातलीय क्षेत्र के नीचे पदार्थ की बराबर राशि या पिंड होता है, तभी संतुलन बना रहता है। अगर इसी में संतुलन में थोड़ी सी दिक्कत आती तो भू संतुलन में अगर गड़बड़ी आती तो आप देखते हैं कि ज्वालामुखी, भूकंप या लहरें लंबी लंबी आने लगती समुद्र में, यही सब चीज़ें होती हैं। तो ये होता है भू संतुलन का अर्थ। समझ में आ रही चीज़ें? एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार से और भी अच्छे तरीके से हम लोग समझने का प्रयास करते रहें। छठा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है भैया, प्रश्न क्या है? आ, विश्व की प्रमुख प्लेटों के बारे में बताएं। विश्व की प्रमुख प्लेटें कौन कौन सी? चूँकि आप देखते हैं जो प्लेटें हैं वो कई सारी प्लेटें हैं, जो अलग अलग महाद्वीप है, महासागर हैं, उनके नीचे एक प्लेट होती हैं, जो प्लेटें आपस में जुड़ी हुई होती हैं। क्लियर? मुख्य रूप से अगर बताएं तो प्लेटें दो प्रकार की होती हैं। प्लेटें कितनी प्रकार की होती हैं मुख्यतः अगर देखेंगे तो दो प्रकार की होती हैं। जो पहली प्लेट होती है उसको बोलते हैं महाद्वीपीय प्लेट, चूँकि जो महाद्वीपों पर होती है, महाद्वीपों के नीचे है वो है महाद्वीपीय, और एक होती है जो सागर वाली है, महासागरों वाली। ठीक है, तो एक महाद्वीपीय और एक महासागरीय। क्लियर? ये बात ध्यान रखेंगे। महाद्वीपीय प्लेटों में जैसे कि आप देखते हैं यूरेशियन प्लेट हो गया, अंटार्कटिक प्लेट हो गया, ये है। महासागरीय प्लेटों में आप देखते हैं जो महासागर के नितल में होती हैं, जैसे कि आप देखते हैं प्रशांत महासागरीय प्लेट, ये सब प्लेट होती हैं। क्लियर? ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये हो गई प्लेटें, लेकिन आपसे ये नहीं पूछा गया कि प्लेटें कितनी प्रकार की होती है, आपसे पूछा गया कि विश्व की प्रमुख प्लेटें कौन कौन सी हैं। तो अगर विश्व की अगर बात की जाए तो प्लेटों की अगर देखें हम तो कई प्रकार की प्लेटें हैं। जैसे कि अगर देखें एक प्लेट है आपका, कौन सी प्लेट भैया? प्रशांत महासागरीय प्लेट। ठीक है, प्रशांत महासागर प्लेट जो है विश्व की सबसे बड़ी प्लेट है और इसने प्रशांत महासागर का अधिकांश भाग जो है वो प्रशांत प्लेट के अंतर्गत ही आता है। उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ती है प्लेट, ठीक है, अभी भी सरक रही है। दूसरी प्लेट है उत्तरी अमेरिका की प्लेट। उत्तरी अमेरिका की प्लेट की अगर बात की जाए तो ये एक प्रकार से उत्तरी अमेरिका का जो महाद्वीप है उसके नीचे स्थित है और इसने उत्तरी अटलांटिक महासागर के पश्चिमी भाग का अधिकांश भाग घेर रखा है और पश्चिम दिशा में ये आगे बढ़ रही है। तीसरी प्लेट है दक्षिणी अमेरिका की प्लेट। यह प्लेट पूरे दक्षिणी अमेरिका को अपने में समाहित की है तथा दक्षिणी अटलांटिक महासागर के जो पश्चिमी भाग है उसका, उसको उस पर फैली हुई उसके नीचे, और ये पश्चिम की दिशा की ओर आगे बढ़ रही प्लेट, मतलब जो है ये सब तैर रही प्लेटें आपस में। चौथी प्लेट जो है वो है यूरेशियन प्लेट। यूरेशियन प्लेट जो है ये एक प्रकार से प्रमुख महाद्वीपीय प्लेट है यूरेशियन प्लेट। इस पे यूरेशिया के अधिकांश भागों में विकसित है। यूरेशिया मतलब जो है यूरोप और एशिया का जो भाग है वो यूरेशियन प्लेट कहा जाता है। महाद्वीपीय प्लेट यही एक सबसे फेमस प्लेट है, ये बात ध्यान रखेंगे। पांचवी प्लेट है अफ्रीकन प्लेट। अफ्रीकन प्लेट जो है अफ्रीका के संपूर्ण महाद्वीप और इससे जो संबंधित जो महासागर, खास करके हिंद महासागर इधर पड़ता है आपका, और उसके उस दूसरी तरफ अटलांटिक महासागर पड़ता है, तो उसके भाग को घेरे हुई है और अपेक्षाकृत स्थिर प्लेट है, ज़्यादा इसमें मूवमेंट नहीं है। छठी प्लेट है आपकी वो है भारतीय प्लेट। भारतीय प्लेट जो है हिंद महासागर के अधिकांश भाग को कवर करती है और जो भारत का जो दक्षिणी हिस्सा हिस्सा है यानी प्रायद्वीपीय भारत, उसको कवर करती है। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। और खास करके ऑस्ट्रेलिया और भारत दोनों को भारतीय प्लेट जो है घेरे हुए है और उत्तरी दिशा में ये आगे बढ़ रही है और जिस तरह इस कारण से उत्तर दिशा की ओर इसका मूवमेंट है, इसीलिए आप देखते हैं हिमालय जो है वो लगातार अभी उसकी ऊंचाई बढ़ रही है। इसका कारण है कि भाई जो भारतीय प्लेट है वो लगातार उत्तर की दिशा में मूवमेंट कर रही है। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे।
जो सातवीं प्लेट है बाबू वो है अंटार्कटिक प्लेट। अंटार्कटिक प्लेट की अगर बात की जाए तो अंटार्कटिक प्लेट जो है वो जो अंटार्कटिका जो महाद्वीप है उसके इर्द गिर्द की जो समुद्री भाग है वो सब जो है अंटार्कटिक प्लेट में आ जाता है और ये बात ध्यान रखेंगे। और ये अलग अलग दिशाओं में आगे बढ़ रही है, इसमें इसका कोई दिशा निश्चित नहीं है। आठवीं प्लेट है उसका नाम है नज़का प्लेट। नज़का जो प्लेट है ये सब बड़ी बड़ी प्लेटें हैं और मुख्य प्लेटें हैं, ठीक है। नज़का प्लेट जो दक्षिणी अमेरिका के पश्चिम में प्रशांत महासागर के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित है और यह पूरब दिशा की ओर आगे बढ़ रही है। कोकस प्लेट है नौवीं प्लेट। कोकस प्लेट की अगर बात की जाए तो कोकस या कोकोस प्लेट, ये प्लेट एक छोटी सी प्लेट है जो दक्षिणी अमेरिका के पश्चिम भाग में स्थित है और यह उत्तरी दिशा में आगे बढ़ रही है। मतलब ये महाद्वीप में नहीं स्थित है, महाद्वीप इसके ऊपर है, चूँकि ये नीचे का एरिया होता है, प्लेट प्लेट जो होते हैं वो नीचे होते हैं। तो इस प्रकार से ये प्लेटों को लेकर के कुछ बातें मैंने आपको बताई। तो ये प्लेट की स्थिति है कुछ। तो इस प्रकार से ये नौ दस प्लेटें जो हैं मुख्य रूप से बड़ी फेमस प्लेटें हैं और पृथ्वी पर इन प्लेटों के कारण से पृथ्वी पर, संपूर्ण पृथ्वी पर महाद्वीप और महासागर इन पर बसे हुए हैं। अगला प्रश्न सातवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ज्वालामुखी के प्रकार बताएं। बढ़िया प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, ज्वालामुखी के प्रकार। ज्वालामुखी चैप्टर मैंने पढ़ा दिया है, आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा। ज्वालामुखी की अगर बात की जाए तो मुख्य रूप से ज्वालामुखी जो होता है एक उद्गार होता है। और ज्वालामुखी की बात की जाए, ज्वालामुखी का तात्पर्य एक ऐसे गोल या गोलाकार छिद्र या खुले हुए भाग से होता है जिसमें पृथ्वी के गर्भ से गैस, तरल लावा, चट्टानों के टुकड़े और इनके साथ साथ गर्म पदार्थ धरातल से बाहर निकलता है, उसी को ज्वालामुखी कहते हैं। क्लियर। अच्छा, ज्वालामुखी से कौन कौन सी चीज़ें निकलती हैं? एक तो वाष्प और गैसें निकलती हैं जिसमें carbon dioxide, nitrogen, sulphur dioxide ये सब गैसें निकलती हैं और जलवाष्प निकलता है। क्लियर। वैसे तो जलवाष्प की मात्रा सर्वाधिक मात्रा में निकलती है ज्वालामुखी से। और इसके बाद में विखंडित पदार्थ भी निकलते हैं, जैसे उसमें खास करके जो है बारीक धूल से लेकर के बड़े बड़े चट्टानों के टुकड़े निकलते हैं। मटर के दाने के आकार वाले टुकड़ों को लेपली कहा जाता है और बड़े टुकड़ों को बम कहा जाता है, ठीक है। और गैसों के साथ साथ ये टुकड़े पहले आकाश के तत्पश्चात धरातल पर मिलते हैं, जाकर के पहले ऊपर की ओर उड़ जाते हैं, फिर आकर के नीचे गिरते हैं। विखंडित पदार्थ निकलते हैं। मैग्मा निकलता है। मैग्मा जो बाहर निकलने के बाद में लावा हो जाता है, जब उससे गैसें बाहर निकल जाती है तो उसको लावा कहा जाता है। तो ये ज्वालामुखी से निकलने वाली चीज़ें हैं। ज्वालामुखी के प्रकार के बारे में पूछा गया तो ज्वालामुखी मुख्य रूप से कई प्रकार की होती हैं। पहली तो होती है उद्गार के आधार पर। उद्गार के आधार पर ज्वालामुखी जो होती है मुख्य रूप से ये कई प्रकार की होती हैं, मुख्य रूप से पांच प्रकार की होती हैं। एक होती केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी। केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी जो होते हैं वो बड़े घातक होते हैं। इसके दू, दूसरा है, अच्छा, केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी भी कई प्रकार के होते हैं। एक होते हैं दरारी उद्गार वाले और और भी तमाम प्रकार के ज्वालामुखी प्रकार होते हैं। तो मुख्य रूप से अगर उद्गार के स्वभाव के अनुसार देखें तो दो प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं, दो वर्गों में बांटते हैं उसको, एक केंद्रीय उद्गार वाले और एक दरारी उद्गार वाले। केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी की अगर बात की जाए तो उसको हम पांच भागों में बांटते हैं। एक है हवाई तुल्य ज्वालामुखी, हवाई द्वीप के ज्वालामुखी में पाई जाने के कारण से इसको हवाई तुल्य ज्वालामुखी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि बहुत ही एक प्रकार से मतलब आकाश में लावा पिंडों का कैस राशि की तरह इसकी प्रमुख विशेषताएं ये सब होती हैं। विखंडित पदार्थों की कमी होती है इसमें, ठीक है, हवाई तुल्य ज्वालामुखी है ये। स्टॉम्ब दूसरी होती है स्टॉम्बी स्ट्रोम्बोलियन तुल्य ज्वालामुखी, ठीक है, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी जो है ये इसी प्रकार का है। वल्कियन तुल्य ज्वालामुखी जिसमें खास करके जिसमें लिपारी द्वीप पर स्थित है, भूमध्य सागर में स्थित है ये, तो उस प्रकार का ज्वालामुखी एक होता है जिसमें खास करके क्या होता है, जब भयंकर विस्फोट होता है और काला धुआं निकलता है, फूल गोभी की तरह एक प्रकार से इसमें विस्फोट होता है। एक होता है विसुवियस तुल्य ज्वालामुखी, ठीक है, विसुवियस तुल्य ज्वालामुखी जो विसुवियस ज्वालामुखी है उसके उदाहरण के रूप में आप देख सकते हैं। एक होता है पिलियन तुल्य ज्वालामुखी, सबसे अधिक विनाशकारी होता है पिलियन तुल्य ज्वालामुखी, भयंकर विस्फोट होता है, लावा गाढ़ा होता है, इसका चिपचिपा होता है, जिससे ज्वालामुखी नली में कभी-कभी फंस जाता है और फंसने के बाद में फिर से जब प्रेशर नीचे से आता है ज्वालामुखी का, फिर लगातार बहुत धमाकेदार तरीके से विस्फोट होता है। तो ये होता है पिली, पिलियन तुल्य ज्वालामुखी। और जो दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी होते हैं उनमें खास करके अगर देखें तो दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी में लावा एक केंद्र छिद्र से ना निकल करके दरारों से शांतिपूर्वक निकलता है। इसमें विखंडित पदार्थों की मात्रा कम होती है और ऐसा गैस की मात्रा कम है, इसमें गैस की मात्रा भी कम होती है। संयुक्त राज्य अमेरिका का जो कोलंबिया का पठार है और जो प्रायद्वीपीय भारत का लावा का पठार है वो खास करके दरारी उद्गार के द्वारा ही बना हुआ पठार है। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये तो हो गया भैया उद्गार के स्वभाव के अनुसार ज्वालामुखी के प्रकार। और दूसरा एक टाइप है वो है उद्गार के समय या अवधि के अनुसार ज्वालामुखी के प्रकार। तो इसमें तीन प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं जिसको आप सभी लोग जानते भी होंगे। एक होता है जागृत ज्वालामुखी या जिसको सक्रिय ज्वालामुखी बोलते हैं, एक्टिव वोल्केनो। दूसरा होता है प्रसुप्त ज्वालामुखी जिसको आप डॉर्मेंट वोल्केनो बोलते हैं। और एक होता है प्रसुप्त को ही सुसुप्त भी बोलते हैं। और तीसरा होता है शांत ज्वालामुखी जिसको आप एक्सटिंक्ट वोल्केनो बोलते हैं। क्लियर। तो जो आप जागृत या सक्रिय ज्वालामुखी होता है उसमें खास करके लगातार उद्गार होता रहता है, उसको सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। जैसे कि एटन ज्वालामुखी, ठीक है, स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी, ये सब होते हैं सक्रिय ज्वालामुखी। प्रसुप्त ज्वालामुखी में या सुसुप्त ज्वालामुखी जो होते हैं, इस प्रकार के ज्वालामुखी में एक बार उद्गार तो हो चुका है और फिर उसके बाद में कुछ समय तक ये शांत पड़े रहते हैं और उसके बाद में कभी भी इसमें उद्गार हो सकता है, कभी भी फूट पड़ते हैं, मतलब कभी भी उद्गार हो सकता है, उद्गार की संभावना बनी रहती है, उसको बोलते हैं प्रसुप्त ज्वालामुखी या सुसुप्त ज्वालामुखी। और जैसे जो है क्राकाटोआ ज्वालामुखी हो गया, ये सब। क्लियर।
तीसरा ज्वालामुखी है आपका शांत ज्वालामुखी। शांत ज्वालामुखी की बात की जाए तो इस प्रकार के ज्वालामुखी एक बार जब उद्गार हो जाते हैं उसके बाद भी हमेशा के लिए शांत हो जाते हैं, दोबारा इसमें उद्गार नहीं होता है। और खास करके उन इस प्रकार के ज्वालामुखियों के ऊपर झीलों का निर्माण होता है, क्रेटर झील, और एक प्रकार से आप देखते हैं जैसे क्रेटर झील हो गया, काल्डेरा झील का निर्माण होता है, जैसे ईरान का कोह सुल्तान, वर्मा का पोपा ज्वालामुखी, ठीक है, इस प्रकार से कई सारे ज्वालामुखी हैं जो कि इन सभी के उदाहरण हैं। तो ये ज्वालामुखी के प्रकार के बारे में मैंने कुछ चीज़ें आपको बताई जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, आठवां क्वेश्चन से चट्टानों का वर्गीकरण कीजिए। चट्टानों के बारे में आप बताएं, फटाफट से आप बताने का काम करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, चट्टानों का वर्गीकरण कीजिए। चट्टान कितने प्रकार के होते हैं भाई? अच्छा, सबसे पहले समझते हैं चट्टान होता क्या है, चट्टान क्या होते हैं। चट्टान की अगर बात की जाए तो भूपटल पर पाए जाने वाले वे सभी पदार्थ जो धातु नहीं हैं, चाहे वो मृदा के समान मुलायम हो या पत्थर के समान कठोर हो, उन्हीं को हम चट्टान बोलते हैं। क्लियर? अब चट्टानों की अगर बात की जाए तो चट्टान जो होते हैं वो एक प्रकार से कई प्रकार के होते हैं। चट्टानों के वर्गीकरण की अगर बात की जाए तो मुख्य रूप से बनावट की प्रक्रिया के आधार पर अगर देखें तो चट्टानों को तीन भागों में हम लोग बांटते हैं। पहला चट्टान होता है आग्नेय चट्टान या आग्नेय शैल, ठीक है। दूसरा होता है अवसादी चट्टान या शैल, और तीसरी चट्टान होती है रूपांतरित चट्टानें। तो जो आग्नेय शैल होती है, आग्नेय चट्टानें होती हैं, उनकी अगर बात की जाए तो आग्नेय शब्द की उत्पत्ति अग्नि से हुई है और अंग, अंग्रेजी में इग्नियस कहा जाता है आग्नेय को, और लैटिन भाषा के इग्निस शब्द से बना हुआ है इग्नियस, जिसका मतलब होता है अग्नि। पृथ्वी अपनी प्रारंभिक अवस्था में गर्भ, जो पृथ्वी का गर्भ था या पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वो बहुत ही तरल था, बहुत ही गर्म था, और धीरे धीरे पृथ्वी ठंडी हुई है। और जब पृथ्वी ठंडी हुई तो इसके ऊपर ठोस भूपर्पटी बन गई, जिसका निर्माण आग्नेय चट्टानों से हुआ। ये बात ध्यान रखेंगे। पीजी वारेस्टर महोदय कहते हैं कि द्रव अवस्था वाली चट्टानें जब ठंडी होकर के ठोस अवस्था में परिवर्तित हुई तो वही सारी चट्टानें आग्नेय चट्टानें कहलाई। तो इस प्रकार की चट्टानें होती हैं आग्नेय चट्टानें। आग्नेय चट्टानें अत्यंत कठोर होती हैं और जब बड़ी कठिनाई से इनकी संधियों में प्रवेश होता है, मतलब कि पानी जो होता है या फिर कोई भी चीज़ होती है, ये एक प्रकार से बहुत ही कठोर होती हैं चट्टानें। आग्नेय चट्टानों में जीव अवशेष जो होते हैं बिल्कुल भी नहीं पाए जाते हैं। इसके अलावा आग्नेय चट्टानों या शैलों में परतें भी नहीं पाई जाती हैं। आग्नेय चट्टानें रवेदार होती हैं, परंतु रवों की बनावट मतलब कि बनावट में पर्याप्त अंतर होता है। और आग्नेय चट्टानों पर भौतिक अपक्षय का प्रभाव बिल्कुल भी बहुत मतलब कि बिल्कुल पड़ता है, बहुत अधिक पड़ता है। तो भौतिक अपक्षय बहुत ही ज़्यादा तरीके से होता है। आग्नेय चट्टानों का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से अधिक होने के कारण इसका वितरण जो है ज्वालामुखी क्षेत्रों में ज़्यादा मिलता है। तो ज्वालामुखी से आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है, ये बात भी ध्यान रखेंगे, ठीक है।
ये बात ध्यान रखेंगे। और आप देखेंगे आगे बढ़ते हैं तो ये होता है आपका कौन सा चट्टान भैया? आग्नेय चट्टान। आग्नेय चट्टान जो होती हैं इसके बारे में मैंने आपको बताया, तो आग्नेय चट्टान ये होती हैं ज्वालामुखी के उद्गार के द्वारा जो एक प्रकार से तप्त जो तरल मैग्मा जो पृथ्वी के बाहर निकलता है, वही जब वहाँ से गैसें निकल जाती है तो वही आग्नेय शैलों का रूप धारण कर लेता है, आग्नेय चट्टान का निर्माण करता है वो। क्लियर? तो ये होती हैं आग्नेय चट्टानें। दूसरी चट्टानें कौन सी होती हैं भैया? दूसरी चट्टान है अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टानों की अगर बात की जाए, सेडिमेंट्री रॉक्स बोलते हैं अवसादी चट्टानों को, ठीक है। अवसादी चट्टानों की बात की जाए तो अवसाद माने होता है मलबा, ठीक है। सेडिमेंट माने होता है मलबा, कूड़ा का मतलब कि मतलब एकदम से जो मलबा होता है वही। तो अवसादी शैल को परतदार चट्टान भी कहते हैं। अपक्षय और अपरदनात्मक प्रक्रमों के द्वारा चट्टानों के टूटने फूटने से क्या होती है, जो प्राप्त मलबा होता है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जमाव उसका होता रहता है, और जब एक स्थान से टूटा दूसरे स्थान पर गया वहाँ पर जम जाता है, फिर उससे क्या होता है, अवसादी चट्टानों का निर्माण उसी से बन जाता है। पीजी वारेस्टर कहते हैं कि अवसादी शैल, जैसा कि अवसाद शब्द का शाब्दिक अर्थ ही होता है प्राचीन चट्टानों के टुकड़े या खनिजों के जो टुकड़े जो होते हैं जो किसी न किसी रूप में संगठित हो जाते हैं और एक परतदार चट्टानों का निर्माण कर लेते हैं, परत का निर्माण कर लेते हैं या जमाव से मतलब परत के जमाव से बनता है, तो इसको एक प्रकार से अवसादी चट्टानें कहते हैं। अवसादी शैलों में जीव अवशेष पाए जाते हैं जबकि आग्नेय शैलों में नहीं पाए जाते हैं। अवसादी शैल में आप देखते हैं उसका जमाव सर्वाधिक क्षेत्र पर लगभग एक बटे चार भागों पर पाया जाता है। इसके अलावा अवसादी शैल में परतें भी पाई जाती हैं। अवसादी शैलों में संधियां भी विकसित हो जाती हैं। अवसादी शैलें जो होती हैं मुलायम होती हैं, कठोर भी होती हैं, ठीक है। यह चीका मिट्टी, पंख मुलायम, बालू का पत्थर, कठोर, इसके अलावा चूना पत्थर जो होता है, ये सब अवसादी चट्टानों के ही मतलब प्रयोग है या अवसादी चट्टानें ही होती हैं, ठीक है। ये बात ध्यान रखें। चूना पत्थर शैल हो गई, कार्बन प्रधान शैल, सिलिका शैल, ये सब होती हैं। क्लियर। और एक होती है आपकी जो चट्टानें होती हैं वो कौन सी होती हैं भाई? तीन प्रकार की चट्टानें मैंने बताई थी। तो एक होती है आपकी आग्नेय चट्टान, एक होती है अवसादी चट्टान और एक होती है रूपांतरित चट्टान। रूपांतरित चट्टान मतलब क्या होता है, जिसको रूपांतरित या कायांतरित चट्टान, दोनों का मतलब एक ही होता है। रूपांतरित या अपने मतलब कि अपने जैसे कि मान लेते हैं रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण है, जैसे भारत में आप देखते हैं जो एक पर्वत है, यहाँ पर आप देखते हैं जो आप देखिए गुजरात से नीचे पड़ता है, मध्य प्रदेश के आसपास पड़ता है, सेडिमेंट्री रॉक्स का एक बड़ा नमूना है, नीलगिरी पर्वत या लगभग कुछ मेरा शायद मुझे नाम नहीं ध्यान आ रहा है उसका, तो वो उसी का उदाहरण है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये होता है भैया आपका कौन सा, ये होता है रूपांतरित, मतलब जो पहले आग्नेय अवसादी थे बाद में वो एक प्रकार से उनका रूप बदल जाता है और दूसरे प्रकार से बन जाते हैं, तो ये होता है कायांतरित चट्टानें। क्लियर, जो अपना रूप परिवर्तित कर लेते हैं। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं।
नौवां क्वेश्चन आप देखेंगे, अपक्षय और अपरदन क्या होता है। अपक्षय और अपरदन की अगर बात की तो बड़ा फेमस प्रश्न है ये, अपक्षय और अपरदन। अपक्षय क्या होता है भैया और अपरदन क्या होता है, बहुत ही फेमस प्रश्न है ये। अपक्षय की अगर बात की जाए तो अपक्षय जो होता है ये भू सतह पर अपक्षय, अपरदन, परिवहन, निक्षेपण, इन सभी क्रियाओं को आप लोगों ने सुना होगा। नदियों ने मतलब अपक्षय मतलब होता है टूट जाना, जैसे कोई पत्थर है, अब ये पत्थर यहीं से क्रेक हो जाए, भ्रंश पड़ जाए, दरार पड़ जाए, इसमें टूट जाए, तो ये होता है अपक्षय। अब यही पत्थर क्या हो जाए, जिसने तोड़ा है इसको, या मतलब जल जल से टकराव होता रहा लगातार और जल के माध्यम से ये पत्थर टूट गया। अब ये पत्थर आधा टूटा और उसके बाद में फिर ये पत्थर जो है लुढ़कते हुए यहाँ पर आ गए, इसका जो है ये रा, राख कई सारी टूट गई और ये एक प्रकार से इसी जल के साथ आगे बह रही है, ठीक है। किसके साथ आगे बह रही है भैया? इसी जल के साथ आगे ये बहती चली जा रही है, आगे आगे की ओर लगातार बहती चली जा रही है। मतलब ये एक प्रकार से एक जो नदी की धारा है उसी के साथ जो है ये यहाँ से टूट करके जो चट्टाने हैं उनसे टूट करके और उसी जल के साथ जिस जिसने तोड़ा है उसके साथ बहती चली जा रही है, तो उसको बोलते हैं अपरदन। लेकिन जब यही चट्टानों से जो टूटे हुए ये चीज़ें हैं, ये मलबा जो ये एक प्रकार से टूट करके बह रहे हैं इसके साथ, ये सारे के सारे मलबे जो होते हैं, जहाँ पर चूँकि नदियाँ जहाँ पर एक प्रकार से उनका वेग कम होगा नदियों का, वहीं पर ये पत्थर जो होंगे अपने आप रुक जाएंगे या छूट जाएंगे। तो नदियाँ जहाँ पर इन पत्थरों को छोड़ती हैं उसी को बोलते हैं निक्षेपण। नदियों के द्वारा जो नदियों के द्वारा बहा ले गई वस्तुएं होती हैं, जो चीज़ें होती हैं, जो कूड़ा कबाड़ मलबा मलबे होते हैं, उन सभी को जहाँ पर नदियाँ छोड़ती हैं उसी छोड़ने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहा जाता है और जो चीज़ें छोड़ती हैं उनको निक्षेप कहा जाता है। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आज से निक्षेपण और आपका अपक्षय और अपरदन तीनों को समझ लीजिए। अपक्षय माने किसी भी चीज़ में दरार पड़ना, टूटना, फूटना, ये सब होता है अपक्षय। लेकिन उसका जिसने तोड़ा है उसी के साथ बहना या उसी के साथ उड़ना, उसको बोलते हैं अपरदन, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और उसका जहाँ पर बह करके या जहाँ पर जा करके फिर जहाँ पर छूट जाता है उस क्रिया को बोलते हैं निक्षेपण, ठीक है। निक्षेपण मतलब छोड़ देना, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये कुछ टर्म्स हैं geography के जो आपको शायद ना समझ में आते हों और आप पहली पहली बार geography पढ़ रहे हैं या पढ़ रही हैं तो आपके समझ में बहुत ही बारीकी से आ जाएगा। तो समझ रहे हैं, छोड़ना मतलब निक्षेपण और कट करके बहना मतलब हो गया अपरदन, और केवल कटना या टूटना उसको बोलते हैं अपक्षय। और एक क्रिया और आपको मैं यहीं पर बता दूं, अनाच्छादन। अनाच्छादन एक शब्द आपने सुना होगा, अनाच्छादन, ठीक है। अनाच्छादन जो होता है ये क्या होता है? एक शब्द है अनाच्छादन। तो अनाच्छादन की अगर बात की है तो अनाच्छादन बराबर होता है अपक्षय, अपक्षय प्लस अपरदन। अपक्षय प्लस अपरदन को जब आप एकदम से मिला देंगे, एक एक में मिला देंगे, अपक्षय और अपरदन के मिलने से क्या बनता है? अपक्षय और अपरदन के मिलने से बनता है अनाच्छादन। ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से अनाच्छादन और अपरदन हमने आपको समझा दिया। क्लियर, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का काम करते हैं। तो ये होता है आपका अनाच्छादन, ठीक है। तो अनाच्छादन मतलब होता है अपक्षय और अपरदन दोनों की क्रिया को अगर मिला देंगे तो बनता है आपका अनाच्छादन। क्लियर? तो ये आपका आज से अपरदन, अपक्षय, अनाच्छादन, निक्षेपण ये सब आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि बहुत ही सरल भाषा में मैंने आपको समझा दिया कि अनाच्छादन और मतलब अपरदन और अपक्षय क्या होता है। तो भू सतह पर अपक्षय, अपरदन, परिवहन और निक्षेपण क्रियाओं के द्वारा निम्नीकरण होता है, मतलब उस कटना, छटना, बहना, उसको इसमें निम्न रूप मतलब कि सम्मिलित रूप से इन सभी को अनाच्छादन बोलते हैं। पूरी की पूरी प्रक्रिया को अपरदन, अपक्षय, निक्षेपण इन सभी को मिला दें तो उसी को बोलते हैं अनाच्छादन। क्लियर? ये बात ध्यान रखेंगे। सबसे पहले अठारह सौ निन्यानबे ईस्वी में डेविस महोदय ने भौगोलिक चक्र आरेख के माध्यम से प्रतिपादित किया इसको। अच्छा, डेविस और पेंक पेंक बाद में भी आते हैं, उन्होंने भी अपरदन चक्र के बारे में अपने विचार दिए हैं। तो शैलों की संरचना, स्थलाकृति, जलवायु, वनस्पति तथा समय, इसके द्वारा अपक्षय को नियंत्रित करने वाले ये कारक हैं। शैलों की संरचना क्या है, स्थलाकृति कैसी है, जलवायु कैसी है, समय यानी समय किस तरीके से मतलब किस समय में चट्टानें थीं और अब चट्टानें टूट गई हैं, तो अपक्षय जो होता है ये इन्हीं कारणों से होता है और ये कारक उसको प्रभावित करते हैं। चट्टानों के अपने स्थान पर टूटने फूटने की क्रिया अपक्षय है, जबकि चट्टानों के टूटने फूटने और उसमें उत्पन्न मलबे का परिवहन करना अपरदन होता है। अपक्षय और अपरदन के संयुक्त रूप को अनाच्छादन कहते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर? सबसे पहले स्कॉटिश भूवैज्ञानिक थे जेम्स हैटन, उन्होंने सत्रह सौ पचासी ईस्वी में भूवैज्ञानिक क्षेत्र में चक्रीय पद्धति का अवलोकन किया और इस प्रकार से अपक्षय अपरदन के बारे में उन्होंने अच्छे तरीके से समझाया। ये बात ध्यान रखेंगे। डेविस ने भौगोलिक चक्र के लिए पेनी प्लेस पेनीप्लेनेशन चक्र का प्रयोग किया, ये बात भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अपरदन चक्र संबंधित विद्वान है डेविस, वाल्टर पेंक, इन लोगों ने अपने सिद्धांत प्रतिपादित किए। तो कई सारे सिद्धांत हैं अपरदन को लेकर के। अपक्षय और अपरदन से कई प्रकार की चीज़ों का निर्माण भी होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, अपक्षय जो होता है वो तीन प्रकार से होता है, एक भौतिक अपक्षय, एक रासायनिक अपक्षय और एक जैविक अपक्षय। अपरदन जो होता है उसकी तीन अवस्थाएं होती हैं, एक तरुणावस्था, एक प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था। अपरदन की तरुणावस्था में तीव्र गति से वो चीज़ें टूट करके बहती हैं, प्रौढ़ावस्था में फिर धीरे धीरे बहने प्रारंभ हो जाती हैं वो चीज़ें, मलबा है। और जब वृद्धावस्था आती है तो उसमें अपरदन की जो वृद्धावस्था होती है उसमें क्या होता है, अब बहुत धीरे धीरे अपरदन होता है और उसी वृद्धावस्था में ही वो निक्षेपण की प्रक्रिया में बदल जाता है। अपक्षय ताप, जल, वायु और ये सब इन्हीं सभी के द्वारा होता है। अपरदन जो होता है स्थल स्वरूप, संरचना, प्रक्रम, समय का प्रतिफल होता है। तो इस प्रकार से अपक्षय और अपरदन के बारे में मैंने कुछ बातें आपको बताई। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे और इसी प्रकार से आप पढ़ते रहें।
दसवां प्रश्न है, वायुमंडल को कितने भागों में आप बांट सकते हैं? वायुमंडल, वायुमंडल की अगर बात की जाए तो वायुमंडल को आप कितने भागों में बांटते हैं भैया? वायुमंडल मुख्य रूप से अगर बात की जाए तो वायुमंडल को आप पांच भागों में बांट सकते हैं, ठीक है। वायुमंडल को कितने भागों में आप बांटोगे? पांच भागों में बांटोगे ना, बिल्कुल आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी क्या रहे हैं। देखिए पहला भाग है वायुमंडल का क्षोभ मंडल, ठीक है। दूसरा आपका भाग कौन सा है? दूसरा है समताप मंडल। तीसरा भाग आपका कौन सा है भैया? तीसरा भाग है आपका ओजोन मंडल, चौथा आयन मंडल और पांचवा है बहिर्मंडल। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो वायुमंडल की संरचना की अगर बात की तो पांच भागों में वायुमंडल को बांटा जाता है। पृथ्वी के चारों ओर जो तमाम प्रकार की गैसें हैं उन्हीं के विशाल आवरण को पृथ्वी का वायुमंडल कहते हैं। और वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में नाइट्रोजन पाई जाती है, अठहत्तर दशमलव तीन परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा है। सबसे निचले परत को क्षोभ मंडल कहते हैं और क्षोभ मंडल में आप देखते हैं अ, इस परत में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर आप जब जाएंगे तो एक डिग्री सेल्सियस तापमान की घटोत्तरी होगी। और समस्त मौसमी परिवर्तन जो होते हैं, मौसमी घटनाएं जो होती हैं, ये क्षोभ मंडल में ही होती हैं। इसीलिए क्षोभ मंडल को संवहन मंडल या विक्षोभ मंडल भी कहा जाता है। ये सारी चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे क्योंकि ये प्रश्न आपकी परीक्षा में objective में लिखित में कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। बात की जाए समताप मंडल की तो समताप मंडल जो होता है इसके निचले भाग में तापमान लगभग समान होता है और उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं पाया जाता है। और इसी परत में ओजोन परत भी स्थित है समताप मंडल में। पराबैंगनी विकिरणों का अवशोषण भी समताप मंडल में ओजोन परत जो स्थित है यही करती है। और पराबैंगनी जो किरणें होती सूर्य से वो अगर पृथ्वी तक पहुंच जाएं तो पृथ्वी पर बहुत सारी बीमारियां फैलेंगी, ठीक है, स्किन कैंसर वगैरह ऐसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो इसीलिए समताप मंडल में जो ओजोन परत है वो एक प्रकार से उसको रोक लेती है। इसके अलावा सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने वाले सौर विकिरण का ऊर्जा का अधिकांश भाग लघु तरंगों के रूप में प्राप्त होता है, जिसमें खास करके जिसे सौर विकिरण या सूर्यातप कहा जाता है, ठीक है। तो सूर्यातप का मतलब क्या होता है? सूर्यातप एक आइस मतलब इंसुलेशन जिसको बोलते हैं। तो सूर्य ही ऊर्जा का उष्मा का सबसे बड़ा स्रोत होता है और सूर्य से जो तापमान आता है या उसी को सूर्यातप बोलते हैं। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। सूर्य से आने वाली विकिरण ऊर्जा को ही एक प्रकार से सूर्यातप बोलते हैं। तो प्रश्न आपसे पूछा जाएगा सूर्यातप के बारे में, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से वायुमंडल के बारे में मैंने आपको बताया। वायुमंडल में गैसें पाई जाती हैं जिसमें अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट है, ठीक है, और भी तमाम सारी गैसें जैसे कि argon, carbon dioxide, neon, helium, ozone, hydrogen, ये सब गैसें और भी पाई जाती हैं। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। जलवाष्प भी पाया जाता है, धूल के कण बहुत सारे वायुमंडल में पाए जाते हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगर बात की जाए, अच्छा, जो हवाई जहाज़ वगैरह होते हैं वो किस मंडल में उड़ते हैं भैया? हवाई जहाज़ वगैरह समताप मंडल में उड़ते हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर, तो इस प्रकार से ये मैंने आपको बताया पृथ्वी की मतलब वायुमंडल की संरचना के बारे में। अब देखिए आगे जो प्रश्न है उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, या सेपरेट वीडियो आती रहेगी सभी की। यहाँ पर देखिए जो लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे वो कौन कौन से आएंगे आपकी परीक्षा में। कोई पांच प्रश्न आपको करने होंगे खंड बा से, दो सौ शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर आपको लिखना होता है, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर, आठ क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, जिनमें से केवल पांच प्रश्न आपको छांट करके करने होंगे, जो भी आपको पसंद आए वो कर सकते हैं। पहला प्रश्न है अस्थाई सना अस्थाई सनातनी अस्थाई पवने या सनातनी पवने या ग्रहीय पवनों से आप क्या समझते हैं? ये पवन कौन कौन सी होती है भाई, अस्थाई पवने या सनातनी पवने? तो ये कई प्रकार की, मुख्य रूप से चार प्रकार की पवनें होती हैं। एक तो डोलड्रम या शांत पेटी की पवनें होती हैं, ठीक है, जो विषुवत रेखा के दोनों ओर पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश और पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में बहती हैं, उसको बोलते हैं सनातनी पवनें। ये विषुवत रेखा होती है, भूमध्य रेखा, और इसके पाँच डिग्री अक्षांश ऊपर पाँच डिग्री नीचे, इस बीच में जो हवाएं बहती हैं उनको बोलते हैं डोलड्रम पेटी, या इसी पेटी को डोलड्रम पेटी या शांत पवन की पेटी बोलते हैं। क्लियर। दूसरी पवनी होती है व्यापारिक पवने। व्यापारिक पवने जो होती हैं ये उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब क्षेत्रों में बहती हैं, लगभग तीस डिग्री से लेकर के पैंतीस डिग्री अक्षांशों के बीच में बहती हैं। उत्तरी गोलार्ध में इन पवनों की दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की दिशा में होती है और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की दिशा में होती है। और तीसरी जो पवनें होती हैं सनातनी पवनों में वो होती हैं पछुआ पवनें। पछुआ पवनें जो होती हैं उपोष्ण अधिक वायुदाब की पेटियों में उपध्रुवीय कम वायुदाब की पेटियों की ओर भी ये पवनें चलायमान होती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में चालीस से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के बीच में पछुआ पवनें जो होती हैं वो बहती हैं। और अगली होती हैं आपकी चौथी है ध्रुवीय पवनें। ध्रुवीय पवनें जो होती हैं ये अधिक वायुदाब की पेटियों से उपध्रुवीय कम वायुदाब की पेटियों की ओर बहती हैं। देखिए उप मतलब कम वायुदाब और उच्च वायुदाब कहाँ पर होगा ये समझिए। यहाँ पर वायुदाब जो होता है, वायु जितने ज़्यादा हल्की होगी वो वायु उतना ज़्यादा वायुदाब कम होगा, वायु इतना ज़्यादा मतलब कि ठंडी होगी वो एक प्रकार से वायुदाब ज़्यादा होगा। तो गर्म वायु हल्की होती है, इसीलिए गर्म वाले इलाके में जैसे यहाँ तक आप देखते हैं, यहाँ तक पृथ्वी का जो मध्य वाला एरिया है, ये जो मैं रंग दे रहा हूँ जिसको लाल लाल कलर से, ये जो पृथ्वी का एरिया है ये एक प्रकार से उप उष्ण उष्ण कटिबंध का एरिया है। यहाँ पर क्या होता है कि पृथ्वी पर जो हवाएं चलती हैं गर्म होती हैं, यहाँ की हवाएं गर्म होती हैं और गर्म हवाएं हल्की होती हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये हल्का वाला एरिया है, यहाँ पर हल्की हवाएं होती हैं, यहाँ पर वायुदाब बहुत कम होता है। और ध्रुवों पर आप देखते हैं वायुदाब बहुत अधिक होता है, ये बात ध्यान रखें। कहाँ पर वायुदाब बहुत अधिक होता है? ध्रुवों पर। यहाँ पर ध्रुव ये होता है, ठीक है, ये होता है उत्तरी ध्रुव और ये होता है दक्षिणी ध्रुव पृथ्वी पर। तो यहाँ पर जो हवाएं चलती हैं ये एक प्रकार से ठंडी हवाएं होती हैं और इसीलिए ये एक प्रकार से उच्च वायुदाब वाले एरियाज होते हैं। और ये उच्च वायुदाब वाले एरिया जो हरे कलर के हैं और जो लाल कलर के हैं ये निम्न वायुदाब के एरिया होते हैं। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। समझ में आ रही चीज़ें? लाल कलर वाला होता है गर्म हवा, यानी जिसका वायुदाब कम होगा। जो हरा वाला कलर का है वो होगा आपका उच्च दाब वाली एरिया, जो एक प्रकार से उच्च वायुदाब का सीधा सा मतलब होता है कि वहाँ की ठंड जो हवाएं हैं वो गर्म मतलब ठंडी हैं। ठंडी हवाएं जो होती हैं वो वज़न ज़्यादा होती हैं उनकी। क्लियर, तो ये बात ध्यान रखेंगे। तो जो ध्रुवीय पवनें होती हैं पोलर विंड्स, वो एक प्रकार से क्या होती है, उपध्रुवीय पवनें होती हैं और कम वायुदाब की पेटियों की ओर ये बहती हैं। उच्च वायुदाब से यानी ये पवनें इधर से इधर की ओर बहती हैं, ठीक है, इधर से इधर की ओर बहती हैं। समझ में आ रही चीज़ें? तो इस प्रकार से अस्थायी पवनें और ग्रहीय पवनें होती हैं। इसको मैं एक दिन और विस्तार से आपको समझा दूंगा। क्लियर, बाकी आप ये समझ लीजिए।
और भी चीज़ों को हम जानने का काम करते हैं। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, वायु राशि और वाताग्र पर टिप्पणी कीजिए। इन पर हम लोग चर्चा करते रहेंगे, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। और भी अगला Model paper आएगा तो उसमें हम लोग चर्चा करेंगे वाताग्र और वायु दाब के मतलब कि वायु राशियों के बारे में, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप देखिएगा। तीसरा प्रश्न है, कोपेन का जलवायु वर्गीकरण की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कोपेन वाला, ठीक है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आएगा, ये बात ध्यान रखेंगे। तो कोपेन महोदय बहुत सारी चीज़ों को बताते हैं, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु प्रदेश बताते हैं एक, दूसरा बताते हैं शुष्क जलवायु प्रदेश, तीसरा उष्ण शीतोष्ण जलवायु प्रदेश या मध्य अक्षांशीय जलवायु प्रदेश जिसको बोलते हैं, और तीसरा चौथा बताया महाद्वीपीय शीतल हिम वन वायु जल, जलवायु प्रदेश, पांचवा बताया ध्रुवीय या शीत जलवायु प्रदेश जिसमें टुंड्रा ये सब प्रदेश है, टुंड्रा हिमटोप, ठीक है, ये सब आते हैं। तो ये कोपेन का जलवायु वर्गीकरण था। और भी चीज़ों मतलब इन सभी प्रश्नों को हम लोग चर्चा करेंगे जो है आगे आने वाले Model paper में, तो हमारे कई Model paper आएंगे तो उन सभी को देखते रहिएगा आप लोग। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है, समुद्री बेसिनों को मुख्यतः कितने भागों में बांटा।